गुड मॉर्निंग नीट 2020 के सभी कैंडिडेट्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, neet counseling 27 अक्टूबर से शुरू होनी थी, लेकिन टेक्निकल एरर के कारण काउंसलिंग पोस्टपोन कर दी गई है और अब MCC द्वारा काउंसलिंग का नया शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो आपको इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि MCC द्वारा जारी किया गया नया काउंसलिंग शेड्यूल क्या है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को काउंसलिंग के नए शेड्यूल के बारे में जानकारी मिल जाए। तो ये आपके सामने है schedule for online counselling allotment process for NEET 15% all India quota deemed central universities AIIMS and JIPMER S E S I C and F M M C M B B S B D S seats 2020। ये नया शेड्यूल है, फर्स्ट राउंड का है। फर्स्ट राउंड में देखिए पहले नंबर पर है रजिस्ट्रेशन, पहला स्टेप है रजिस्ट्रेशन। ये 28 अक्टूबर से 2 नवंबर 2020 तक होगा, 3 बजे तक। और पेमेंट और चॉइस फिलिंग जो है ये 28 अक्टूबर से 2 नवंबर के बीच में होगा, ग्यारह उनसठ पी एम तक एज पर सर्वर टाइम। इसके बाद नेक्स्ट है प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट, ये तीस नवंबर, ती, तीन नवंबर से 4 नवंबर तक होगा। रिजल्ट 5 नवंबर को आएगा और इसके बाद आपको रिपोर्टिंग करनी है 6 नवंबर से लेकर के 12 नवंबर 2020 तक। ये फर्स्ट राउंड का शेड्यूल है। सेकंड राउंड का शेड्यूल जो है वो शुरू होगा 18 नवंबर से 22 नवंबर तक 3 बजे तक। और इसके बाद सेकंड राउंड में 19 नवंबर से और 22 नवंबर तक जो है ये आपका फीस पेमेंट का है और चॉइस लॉकिंग, ये दोनों ही जो है 3 बजे तक 22 नवंबर की शाम तक अवेलेबल होंगे। और इसके बाद 23 नवंबर और 24 नवंबर को जो है प्रोसेसिंग और सीट अलॉटमेंट है। 25 नवंबर को इसका रिजल्ट आ जाएगा और 26 से 2 नवंबर तक, 2 दिसंबर तक आप कॉलेज में जाकर रिपोर्ट कर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट टाइप है जो है mop up round for central deemed university E C I C AIIMS and JIPMER only. ये थर्ड राउंड जो है मॉपअप राउंड जो है ये 10 दिसंबर से 14 दिसंबर तक शुरू होगा रजिस्ट्रेशन। इसके बाद 11 दिसंबर से 14 दिस-, दिसंबर तक जो है चॉइस फिलिंग और फीस पेमेंट्स का है प्रोसीजर है। 15-16 दिसंबर को रिजल्ट्स आ जाएंगे। 17 दिसंबर को इस पंद्रह से सोलह दिसंबर प्रोसेसिंग होगी, सत्रह दिसंबर को रिजल्ट्स आ जाएंगे और 18 से 26 दिसंबर के बीच में आप जाकर के ज्वाइनिंग कर सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं कॉलेज में। तो ये पूरा शेड्यूल है आपके सामने, जो रिवाइज्ड शेड्यूल है, और 28 अक्टूबर से ये जो है लागू है। ये आपको M C C dot N I C dot in की वेबसाइट पर जाने पर ये मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और अच्छे से समझ लीजिए। और अगर आप काउंसलिंग प्रोसीजर के बारे में जानना चाहते हैं, किसी तरह का कोई प्रश्न, कोई शंका समाधान है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, तो मैं आपको काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में भी एक अलग से वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा। Okay, thank you.